गर्दन में दर्द के कई कारण हो सकते हैं। आजकल बच्चों से लेके बूढ़े तक सब में यह दर्द आम समस्या हो गई है, सब में यह दर्द पाया जाता है। आज हम समझेंगे कि गर्दन में दर्द होता क्यों है, इसके कारण क्या है और क्या ठोस उपाय किए जाए जो करने से यह गर्दन का दर्द ठीक हो सकता है। मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। डॉक्टर टोंगसे होमिओपैथी ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। बीमारी से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए। गर्दन के दर्द को पूरी तरह से समझने के लिए सबसे पहले हमें हमारी गर्दन की जो बनावट है उसको समझना चाहिए। हमारे गर्दन में सात cervical वर्टिब्राज होते हैं, सात हड्डियां होती है जो शुरू होती है सी वन से, C one, C two, C three, C four, C five और सी सिक्स और सी सेवन। ये सात वर्टिब्राज होते हैं हमारे गर्दन में। अब क्या होता है, दो हड्डियां जो होती है वो दो हड्डियां कार्टिलेज और मांसपेशियों की वजह से एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है। इन वर्टिब्राज के बीच में जो छेद होता है जिसे हम लोग कहते हैं स्पाइनल कैनाल। सो आपने क्या समझा है, वर्टिब्राज है, सात वर्टिब्राज एक मेक से जुड़े हुए हैं और इसके बीच में से जो छेद है जिसे हम वर्टिब्रल कैनाल कहते हैं, इसमें से कुछ नसें निकलती है जिसे हम नर्व्स कहते हैं और ये नसें फैली हुई होती है हमारे शरीर में। अब दर्द का सबसे बड़ा कारण क्या होता है? दर्द का सबसे बड़ा कारण होता है गलत पोजीशन में बैठना या गलत पोजीशन में सोना, जिसकी वजह से गर्दन की मांसपेशियों में सूजन या फिर अकड़ावट आ जाती है। बहुत ज्यादा टेंशन लेने से भी गर्द-, गर्दन की जो मसल्स है वो अकड़ जाती है और गर्दन में दर्द शुरू हो जाता है। हड्डियों में अगर चोट लग गई तो ये भी एक कारण हो सकता है गर्दन के दर्द के लिए। उसमें भी गर्दन अकड़ जाती है और मूवमेंट में भी काफी दिक्कत महसूस होती है। गर्दन को मोड़ने में तकलीफ होने लगती है, दर्द हो जाता है, बहुत ज्यादा सीवियर पेन होता है पेशेंट को, मूवमेंट करने में भी तकलीफ होती है, कभी-कभी चक्कर भी इसमें आने लगती है, सूजन आ जाती है। जैसे मैंने पहले ही बताया, स्पाइनल कैनल में जो नस निकलती है, अगर गलती से ये जो नस निकली है स्पाइनल कैनल में से ये दब जाए तो क्या होगा? तो यह नस शरीर के जिस भी अंग को सप्लाई करती है वहां पर सेंसेशन पूरी तरह से जा सकता है, या फिर बहुत दर्द हो सकता है, या फिर हाथों में, उंगलियों में सुन्नपना, वीकनेस आ सकता है। दो मनकों के बीच में अगर जो डिस्क होती है वो डिस्क किसी कारण से सरक गई, कॉमन लैंग्वेज में हम जो बोलते हैं कि हमारे मनकों के बीच में की डिस्क सरक गई या फिर डिस्क घिस गई, उससे भी गर्दन में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस हो सकता है।
तो गर्दन के दर्द के कॉमन कारण क्या है? पहला कारण है गलत पोजीशन में सोना। अगर आपकी सोने की पोजीशन सही नहीं है, आपकी बेड की पोजीशन सही नहीं है, उससे भी गर्दन में दर्द बढ़ सकता है। भारी वजन सर पे उठाकर चलना, यह है दूसरा कारण। गर्दन को लगातार बहुत देर तक झुका के मोबाइल की तरफ देखते रहना इस तरह से, या फिर जो लोग कंप्यूटर पे काम करते हैं वो एक ही पोजीशन में बहुत देर तक ऐसे अगर बैठे हैं तो आपके गर्दन के ऊपर प्रेशर आ सकता है, जिससे गर्दन में दर्द हो सकता है। ज़्यादा बड़ा अगर तकिया आप लेते हैं, यह भी गर्दन के दर्द का एक कारण हो सकता है। किसी भी काम को बहुत देर तक नीचे झुककर देखना, जैसे मैंने आपको कंप्यूटर का बताया, या फिर लेडीज में हम लोग कुछ सिलाई बुनाई करते हैं, वो भी कारण हो सकता है गर्दन के दर्द का। बहुत ज़्यादा टेंशन लेने से भी इंसान के गर्दन की जो मसल्स होती है वो टाइट हो जाती है और उसमें दर्द होता है। अब कुछ ऐसी बीमारियां भी है जिसमें गर्दन का दर्द कॉमनली होता है, जैसे cervical spondylosis है, डिस्क हर्निएशन है, ऑस्टियोआर्थराइटिस नाम की बीमारी है, या cervical रेडिकुलोपैथी हम जिसे कहते हैं, या ट्यूबरकुलोसिस के जैसी भी कुछ बीमारियां होती है जिसमें गर्दन का दर्द कॉमनली पाया जाता है। अब समझते हैं इस दर्द का इलाज कैसे किया जाए। सो गर्दन के दर्द को ठीक करने के लिए सबसे जरूरी होता है उसके कारण का पता लगाना। अगर आपको मालूम हो जाए कि दर्द हो क्यों रहा है, उसका कारण अगर आप ढूंढ सके तो आप उस कारण को दुरुस्त करके इस दर्द को मिटा सकते हैं। जैसे मैंने बताया कि आप बहुत देर तक कंप्यूटर पे काम करते हैं, तो आपका कंप्यूटर का लेवल अगर नीचे है तो आप क्या करेंगे, टेबल को थोड़ा ऊंचा उठाएंगे। आप अगर गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो और टेबल आपका नीचे है तो मैं तो आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप खुद के घर से टेबल वहां पे लगवाइए, या टेबल के ऊपर कुछ ऐसी अरेंजमेंट करिए जिसकी वजह से वो कंप्यूटर का स्क्रीन आपके आई लेवल पे मेंटेन हो, जिससे आपको ये दर्द पूरी तरह से ठीक हो सके। कुछ घरेलू उपाय आप कर सकते हैं, जैसे पाँच छः छः दिन तक आराम कीजिए अगर बहुत दर्द है तो। गर्दन झुकाने का अगर काम है तो उसे टालिए, गर्दन झुकाकर काम बिल्कुल भी मत करिए। अगर बहुत तकलीफ आपको लग रही है, स्वेलिंग लग रही है, तो सरसों के तेल से हल्की मसाज आप कर सकते हैं। एक आधे तौलिए को गर्म करके या गर्म पानी में भिगो करके गर्दन पर अगर आप लगाते हैं तो उससे भी दर्द कम हो सकता है। रेगुलर स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज अगर आप रेगुलरली करेंगे तो उससे भी ये दर्द बहुत मायने में कम हो जाएगा। और इसके बावजूद भी अगर दर्द कम नहीं हो रहा है या बहुत दिन तक आप घर पर बैठकर दर्द सहन कर रहे हैं, तो ये, ये सिंबल है कि आपने इमीडिएटली डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अपने खुद के दिल से पेन किलर बिल्कुल भी नहीं लेना है।
मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि होमिओपैथी की ट्रीटमेंट करिए, क्योंकि होमिओपैथी में बहुत अच्छी अच्छी दवाइयाँ हैं जिससे ये सारी तकलीफें परमानेंटली गायब हो जाती है। कुछ फिजियोथेरेपी के एक्सरसाइजेस भी आप घर में कर सकते हैं। इसका एक वीडियो मैं जल्द ही अपलोड कर दूंगा और इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, जिसको देखकर कुछ एक्सरसाइजेस भी आप कर सकते हैं। सो होमिओपैथी लीजिए, खुश रहिए, अपनी गर्दन को आई लेवल पर ही मेंटेन रखिए। इससे रिलेटेड बाकी के भी वीडियोस मैंने यूट्यूब पे डाले हैं, उनको भी याद से देखिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आपके दोस्तों तक, आपके फैमिली मेम्बर्स तक इसे पहुंचाइए और इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.